जीवन की सारी समस्या का हल जन्म कुंडली में छिपा है। जन्म कुंडली का अध्ययन कराएँ, सारी समस्याओं से छुटकारा पाएँ।
दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। मैं हूँ आचार्य के तिवारी। आज हम बात करेंगे वृश्चिक राशि वालों का व्यक्तित्व कैसा होता है, इनका भाग्योदय कब होगा, इनका वैवाहिक जीवन, इनका प्रेम जीवन, इनके लिए कौन सा भाग्यशाली रत्न होगा और भाग्यशाली दिन कौन सा होता है। दोस्तों, राशि चक्र की आठवीं राशि वृश्चिक राशि होती है। इनके स्वामी मंगल होते हैं। अगर वृश्चिक राशि वालों की बात की जाए तो इस प्रकार के जातक जिनकी राशि वृश्चिक होती है, इनकी इच्छा शक्ति काफ़ी मजबूत होती है और स्वतंत्र विचारधारा वाले व्यक्ति कहे जा सकते हैं। प्यार से बात करने वालों के लिए यह सब कुछ न्यौछावर कर देंगे, वरना बहुत ही जिद्दी स्वभाव के भी होते हैं। थोड़ा उनका स्वभाव खोजी, रहस्यमयी और बातों को गुप्त रखने वाला भी होता है। वैसे यह दुश्मनी नहीं चाहते, लेकिन अगर किसी से भी अगर इनकी दुश्मनी हो गई तो पूरे सिद्धांत के साथ उस दुश्मनी को निभाने का प्रयास भी करते हैं। इनके ऊपर परिवार की जिम्मेदारी काफ़ी होती है और यह उसे बाखूबी निभाते भी हैं। वृश्चिक राशि वालों में कोई बहुत ही जल्दी थक जाता है, हार मान लेता है, तो कोई ऐसे भी होते हैं जो कार्य करने जब बैठेंगे तो धुन में रहेंगे। अगर कार्य नहीं करेंगे तो वह उस कार्य को आज नहीं कल में टालते भी रहेंगे। वृश्चिक राशि की स्त्रियां नियंत्रण में रहना पसंद नहीं करती और वो बहुत ही चतुर होती हैं। आमतौर पर यह दूसरों को छेड़ते नहीं और निडर रहकर जियो, यही इनका मूल विचारधारा होता है। यह जब तक बहस नहीं करते तब तक इन्हें उस विषय का पूर्ण ज्ञान नहीं हो पाता। यह लोग परिश्रम से ज़्यादा साहस से धन कमा लेते हैं, लेकिन ज़्यादा योजना बनाते हैं वहाँ यह लोग फंस जाते हैं। बात बात पर उतावलापन, हठी स्वभाव, गलतफहमियाँ पालना, यह इनकी खुद की निर्मित एक बीमारी होती है। वैसे इन्हें इसका हमेशा कन्फ्यूजन होता है कि इनका वास्तविक मित्र कौन है और उनका दुश्मन कौन है। वृश्चिक राशि वाले कला, संगीत, कहानी बनाना, डांस या कोई हाथ की कला इनके अंदर जरूर होती है। यह लोग दूसरों के लिए अच्छा करना चाहते हैं, लेकिन उनकी जुबान या पर्सनालिटी कई बार इन्हें बुरा भी बना देती है। वृश्चिक राशि वालों को परंपराओं के प्रति कोई प्रेम नहीं होता। नए निर्माण के लिए पुरानी चीज़ों को धराशायी करने में संकोच नहीं करते। इनका सही व्यवहार व्यक्तियों के साथ भी रहता है और यह चाहते हैं कि लोग इन्हें समझें और जानें। वृश्चिक राशि वालों में यदि कोई व्यक्ति बेईमान है या इनका अपमान करता है तो ऐसे व्यक्तियों के लिए ये भयंकर सिद्ध होते हैं। जब तक वह व्यक्ति चलकर उनके पास नहीं आता तब तक उसके पीछे ही पड़े रहते हैं। वृश्चिक राशि वाले अपनी शर्तों पर तथा बुद्धिमत्ता को सर्वश्रेष्ठ मानने के कारण शीघ्र संतुष्ट और दुखी भी हो जाते हैं। यह शक्ति के प्रशंसक होते हैं, भयंकर प्रतियोगी होते हैं, दूसरों के कष्ट तथा कठिनाइयों के प्रति भी सहानुभूतिपूर्ण होते हैं।
तथा इनमें विद्रोह की भावना भी रहती है। वृश्चिक राशि के लोग भय के कामों में भी हाथ डालने से इन्हें किसी प्रकार का संकोच नहीं होता। यह लोग अपने व्यक्तित्व के बल पर ही अपने शत्रु अथवा प्रतिद्वंदी को दबा देते हैं। इन लोगों का विशेष अभ्युदय जीवन के उत्तरार्ध में होता है। यह निपुण, धैर्यपूर्ण, अपने विचारों के पक्के तथा दूसरों की राय न मानने वाले होते हैं। यह अकारण ही संघर्ष में पड़ जाते हैं। इनके शत्रु भी बहुत होते हैं, परंतु वह शत्रु इन्हें कोई विशेष हानि नहीं पहुंचा पाते। वृश्चिक राशि वालों में भलाई अथवा बुराई का बदला भलाई अथवा बुराई से देने की पर्याप्त क्षमता होती है। यह लोग अच्छे संगठनकर्ता, प्रभावशाली नेता और राजनीति के क्षेत्र में इन्हें अत्यधिक सफलता प्राप्त होती है। यह अपने निश्चय को पूरा करने के लिए बड़ी से बड़ी कुर्बानी देने को तैयार रहते हैं। अगर आपके दाम्पत्य जीवन की बात की जाए तो वृश्चिक राशि के जातक अपने जीवन साथी से अधिकतम तृप्ति पाने की आकांक्षा रखते हैं। ऐसा न होने पर यह बेचैन होते हैं और वैवाहिक संबंध तोड़ने तक का प्रयास करते हैं। यह अपनी पत्नी से भी एक प्रेमिका की तरह भूमिका निभाने की अपेक्षा रखते हैं। जहाँ तक यौन संबंधों की बात की जाए तो यह प्रायः अति तक जाते हैं। इस राशि के लोग विवाह को आत्म प्रकाशन का माध्यम मानते हैं। यह अपने साथी पर शासन करने का प्रयत्न करते हैं। इसके साथ ही पारस्परिक सराहना एवं प्रेम से इनका सेक्स जीवन सुखी हो सकता है। अगर आपके प्रेम संबंधों की बात करें तो वृश्चिक राशि वाले प्रेम के भूखे होते हैं। प्रेम ही उनकी शक्ति होती है। वह प्रेम के बदले प्रेम चाहते हैं। कुछ लोग इन्हें कामुक भी कह सकते हैं, परंतु वह काम का संबंध भी प्रेम से जोड़ते हैं। वृश्चिक राशि वालों का प्रेम संबंध भी एक अनोखे प्रकार का होता है। इस राशि वालों का पंचम स्थान मीन से संबंधित होता है, अतः इस राशि के लोग भ्रमों के शिकार भी होते रहते हैं। यह अपने तथा दूसरों के बीच भिन्न भिन्न स्तरों को स्वीकार करने की चेष्टा करते हैं। दूसरों पर विश्वास न कर पाने के कारण स्थितियों से निपटने का भार केवल स्वयं को ही देना चाहते हैं। इस राशि के लोग अपनी इच्छाओं को दूसरों पर थोप सकते हैं। यह काम को एक हथियार के रूप में प्रयुक्त कर सकते हैं, यद्यपि कभी-कभी यह स्वयं भी उसी का शिकार हो जाते हैं। वृश्चिक राशि वालों के लिए प्रेम संबंध सौंदर्य तथा शारीरिक पहलुओं से संबंध रखने वाली वस्तु है। यह रहस्यमयी व्यक्ति की ओर आकर्षित होते हैं तथा अपने साथी से पूर्ण विश्वास की अपेक्षा रखते हैं। वृश्चिक राशि वाले काम वासना में भी अधिक संलग्न देखे गए हैं और किसी प्रकार का नशा इन्हें अवश्य रहता है। दोस्तों, कभी-कभी इनकी काम वासना का उग्र व प्रबल रूप भी उपस्थित होता है, जिसके लिए इन्हें बाद में पश्चाताप करने का मौका भी मिलता है। अतः इन लोगों को चाहिए कि जीवन में हमेशा संयम और शांति से रहें। ज़्यादा उतावलापन होना कभी-कभी हानिकारक सिद्ध हो जाता है। प्रेम और दाम्पत्य जीवन दोनों के लिए यह इनके लिए दिक्कत पैदा कर देता है। अगर आपके आर्थिक पक्ष की बात की जाए तो वृश्चिक राशि वाले व्यक्तियों की इच्छाएँ अवश्य पूरी होती हैं, मगर उसमें देरी अवश्य होती है। यदि मौके पर खर्च की आवश्यकता पड़ जाए तो इज्जत बच जाती है, अर्थात एन के एन प्रकारेण काम पूरा हो जाता है।
सही दिशा से धन कमाकर जीवन चलते चलते रहने में ही संतोष मानते हैं। अगर वृश्चिक राशि की आजीविका और भाग्य की बात करें तो वृश्चिक राशि वाला व्यक्ति आजीविका के किस क्षेत्र में अधिक सफलता प्राप्त करेगा, इसका तो सही ज्ञान उनकी जन्म कुंडली देखकर ही प्राप्त की जा सकती है। पर सामान्यतः वह धन के संबंध में अधिक निश्चिंतता से कार्य करते हैं, वह खुले दिल से खर्च करने वाले होते हैं। यही उनकी सफलता का मार्ग है। वह कलात्मक एवं व्यवसायिक दोनों प्रवृत्तियों को ग्रहण कर सकते हैं। वह कलात्मक रूप से अपना व्यापार बढ़ाते अथवा नौकरी करने पर पूर्ण अनुशासित रहते हैं। वृश्चिक राशि वाले डॉक्टर, गूढ़ विद्या के शौकीन, वैद्य, किसी सामान की खरीदी बेची करने वाले, औषधि अथवा इलेक्ट्रिक यंत्र पर व्यापार करने वाले, घड़ी बनाने वाले, रस पदार्थ, तेल आदि से संबंधित कार्य करने वाले या शिक्षक, अच्छे सैनिक, पदाधिकारी, शल्य चिकित्सक, दंत विशेषज्ञ होते हैं। इनके अतिरिक्त वह विमान वैज्ञानिक कंपनी के कार्यकर्ता और जमानती बीमा एजेंट, एक्सरे विशेषज्ञ आदि भी हो सकते हैं। यह लोग अपनी कला या कार्य में कुशल होते हैं। गांव या शहर के मध्य में या पूर्व उत्तर दिशा में रहना चाहिए अथवा उक्त दिशा में मकान का मुख्य द्वार रहे तो भाग्य में वृद्धि होगी। इसके साथ ही समुद्र, नदी, जलाशय के पास रहना इनके लिए श्रेष्ठ है। जो शहर गांव इनके पास होंगे वहां रहना भाग्योदय कारक होगा। जिस मकान में कुआं हो उसमें निवास करना भी इनके लिए श्रेष्ठ फलकारक होता है। अगर आपके भाग्योदय की बात करें तो आपका भाग्योदय 16 वर्ष, 22 वर्ष और 32 वर्ष की आयु तक में हो जाता है। भाग्यशाली दिन की बात करें तो वृश्चिक राशि का मंगल ग्रह से निकट का संबंध होता है। इस कारण इस राशि के जातकों के लिए भाग्यशाली दिन मंगलवार होता है और इस दिन यह विशेष प्रसन्न होते हैं। उनके लिए सोमवार, गुरुवार के दिन भी शुभ और शनिवार और बुधवार का दिन अशुभ होता है और रविवार का दिन आर्थिक सुख के लिए अच्छा होता है। जिस दिन मकर राशि का चंद्रमा हो उस दिन महत्वपूर्ण कार्य इन्हें प्रारंभ नहीं करने चाहिए। भाग्यशाली अंक की अगर बात की जाए तो वृश्चिक राशि के जातकों के लिए नौ का अंक बहुत ही भाग्यशाली होता है। अतः नौ की श्रृंखला में नौ, अठारह, छत्तीस, पैंतालीस यह इनके लिए शुभ अंक होता है। इसके अलावा यह दो, तीन अंक शुभ, आठ अंक इनके लिए सम होता है एवं चार, पाँच, छः यह अंक इनके लिए अशुभ होता है। अगर आपके भाग्यशाली रंग की बात करें तो वृश्चिक राशि वालों के लिए हल्का लाल भाग्यशाली रंग होता है। इन रंगों के वस्त्र पहनने से इन्हें मानसिक शांति प्राप्त होती है। जेब में हमेशा लाल रंग का रुमाल रखने से इन्हें लाभ प्राप्त होता है। अपने कपड़ों में लाल को किसी न किसी रूप में अवश्य चुनें। अगर आपके भाग्यशाली रत्न की बात करें तो वृश्चिक राशि वालों के लिए भाग्यशाली रत्न मूंगा होता है। अतः इन्हें मंगल खराब रहने पर मूंगा जरूर धारण करना चाहिए। मंगलवार के दिन तांबे की अंगूठी में छः से आठ रत्ती का मूंगा जड़वा कर मंगल देव का ध्यान कर अनामिका उंगली में मूंगा धारण करें। यह इनके लिए शुभ एवं भाग्य बेहतर करने का रत्न साबित होगा। आपके लिए पुखराज और मोती भी बेहतर रत्न होते हैं, लेकिन इस रत्न को धारण करने से पहले अपनी जन्म कुंडली जरूर दिखाएं, उसके बाद ही पुखराज और मोती को धारण करें। वृश्चिक राशि के जातकों के रिश्तेदारों से नहीं बनती, यह स्वतंत्र प्रकृति के रहते हैं, दूसरों के अधीन रहना कभी पसंद नहीं करते। प्रिय व्यक्तियों या मित्रों से किसी एक से संबंध विच्छेद हो जाता है।
जमानत, कोर्ट के काम अथवा दूसरों पर विश्वास रखने से जीवन में एक बार अवश्य धोखा खाने का मौका आता है। इनमें आत्मविश्वास व आत्मिक श्रद्धा अधिक प्रबल रहती है। जिस संस्था या धर्म के अनुयायी होते हैं, उसमें उन्हें पूर्ण श्रद्धा होती है। अगर आपके स्वास्थ्य की बात करें तो वृश्चिक राशि के जातक सामान्यतः रक्त विकार से परेशान रहते हैं, जिसके कारण पाचन संस्थान में दिक्कत, संक्रामक रोग, आलस्य, उदासीनता, यादाश्त में कमी आदि रोग होते हैं। इसके साथ ही स्वप्न दोष, हार्निया, मासिक धर्म की अनियमितता, स्त्री को कष्ट, कब्ज, गठिया, बवासीर, ल्यूकोरिया और इसके साथ ही दिमाग में ट्यूमर आदि रोगों से परेशान हो सकते हैं। फोड़ा फुंसी, जलना कटना आम बात है। इनको दांतों का कष्ट रहता है। स्त्रियों को गर्भपात का भय बना रहता है। मासिक धर्म से तकलीफ रहेगी। वृश्चिक राशि वाले व्यक्तियों को पेट विकार या मूत्र विकार का भय भी बना रहता है। हृदय, गला, पेट संबंधी रोग बनता है। कफ प्रकृत रहेगी। चेचक, फोड़े फुंसी आदि का भय बना रहेगा। अतः इन लोगों को अपने रक्त की शुद्धता का हमेशा ध्यान रखना चाहिए। इसलिए शहद, दूध, खजूर, छाछ आदि का सेवन करते रहना चाहिए। अगर आपके मित्रों की बात करें तो वृश्चिक राशि वालों के संबंध कर्क, सिंह, मेष, धनु, मीन राशि वाले व्यक्तियों से अच्छे रहेंगे। इनके साथ मित्रता के साथ भागीदारी भी इनकी बेहतर चलेगी। तुला, मकर, कुंभ राशि के साथ ये उदासीन रहते हैं। वृष राशि के साथ इनका विरोधी का स्वभाव होता है। मिथुन व कन्या राशि वालों से इनकी कभी नहीं बनती, झगड़े हमेशा चलते रहेंगे। इनकी वृश्चिक राशि वालों के साथ भी पटरी अच्छी बैठती है। तो वृश्चिक राशि के दोस्तों, यह था आपकी राशि का पूरा लेखा जोखा। आपको कैसा लगे हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। चैनल में अगर आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं। मिलते हैं, जय श्री राम।